नमस्कार्णी, मैं विराट कोडी, आज आपसे एक भारतिय खिलाडी के तौर पे नहीं, पर एक भारतिय नागरी के तौर पे बात कर रहा हूं, जो कुछ मैंने पिछले कुछ दिनों में देखा, लोगों की भीड, सडकों पे, जुन में गूंते लोग, कर्फ्यू का पालन न करना, यह सब देखके मुझे ऐसा लगा कि हम इस लड़ाई को बहुत ही साधारन तरीके से देख रहे हैं, और यह लड़ाई उतनी साधारन नहीं है, जितनी हम लोगों को दिखती है, हम लोगों को महसूस होती है, तो मेरी सबसे यही एक रिक्वेस्ट है आज, कि प्लीज, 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 सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, उसको फॉलो करें, जो भी सरकार ने हमको डारेक्टिव्स दिये हैं, जो भी चीज़ें करने को दिये हैं, उसको प्लीज, प्लीज, बहुत इमानदारी से, पूरी इमानदारी से फॉलो करें, यह सोचें कि अगर आ परवाई को जैसे तो आपको कैसा महसूस होगा तो प्लीज हमारी सरकार हमारे मेडिकल एक्सपर्ट बहुत मेहनत कर रहे हैं इस समय पे इस चीज के लिए और ये चीज तभी सक्सेस्फुल हो पाईगी जब हम लोग भारतिय नागरिक होके अपनी जिम्मेदारी पूरी निभ हैं तो अभी मैं आप लोगों के साथ मिलकर ये चीज ठीक होने देखना चाता हूं और मैं आप लोगों से बिंती करता हूं कि प्लीज जो भी सरकार हमें कहरे हैं करने को उस चीज का पूरा पालन करें जैहिंद नमस्कार मैं विराट कोली आज आपसे एक भारतिय के तौर पर नहीं पर एक भारतिय नागरी के तौर पर बात कर रहा हूं जो कुछ मैंने पिछले कुछ दिनों में देखा लोगों की भीड सड़कों पे जुन में गूमते लोग कर्फ्यू का पालन ना करना लॉकडाउन का पालन ना करना ये सब देखके मुझे ऐसा लगा क कि हम इस लड़ाई को बहुत ही साधारन तरीके से देख रहे हैं और ये लड़ाई उतनी साधारन नहीं है जितनी हम लोगों को दिखती है हम लोगों को महसूस होती है तो मेरी सबसे यही एक रिक्वेस्ट है आज कि प्लीज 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 सोशल डिस्टेंसिंग का पाल जो भी सरकार ने हमको डायरेक्टिव दिये हैं, जो भी चीजें करने को दिये हैं, उसको प्लीज, प्लीज, बहुत इमांदारी से, पूरी इमांदारी से फॉलो करें, यह सोचें कि अगर आपके परिवार में किसी को भी, कोई भी प्रॉबलम हो जाए, आपकी लापरवाई क दोई जैसे तो आपको कैसा महसूस होगा तो प्लीज हमारी सरकार हमारे medical experts बहुत महनत कर रहे हैं इस समय पे इस चीज के लिए और ये चीज तभी successful हो पाईगी जब हम लोग भारतिय नागरिक होके अपनी जिम्मेदारी पूरी निभाए मस्ती मजाग करने के लिए रोडों पे निकलना इस इस महौल का फाइदा उठाना मेरी नजर में अपने देश से इमानदारी नहीं है तो अभी मैं आप लोगों के साथ मिलकर ये चीज ठीक होने देखना चाहता हूँ और मैं आप लोगों से बिंती करता हूँ कि प्लीज जोगी सरकार हमें कहरे ये करने को उस चीज का पूरा पालन करें जैहिन